राच्ष्री से जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकेन पे क्लिक कीजिए राच्ष्री से जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब के लिए सब्सक्राइब के लिए सब्सक्राइब कीजिए। झाथे झाथे जाएकेन नेकेन जुड़े और बेहने के लिए सब्सक्राइब के लिए सब्सक्राइब कीजिए झाल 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 जिन्दगी गुजरगी शीदड़े टाकते टाकते भाः बुले बसें कर दो कर दो अचे बात बता हम यहां तुम मर्द होकर बुजदरों की तरह पेड़ पे लेटा के खुद कुछ गन्ने का क्या मतलब है अरे जिन्दगी तो खुदा की नियमत है जो नहीं समझा उसकी जिन्दगी पे लानत है मुझे देखो कि कैसी हालत है मेरी ना पेड मेरोटी है ना लानत है तुम्हारे जिन्दगे पर क्यों अगर मेरा ऐसा फटा हाल होता तो तो मैं तो पैदा होते ही फासी लगा लेता तुम्हारा हाल तो इस वक्त मुझसे हजार गुना बैतर है फिर तुम क्यों खुदकुशी कर रहा है यह तुम नहीं समझोगे अरे हम सब समझते हैं अधिया आधी से ज्यादा दुनिया खरीबियों और भूग के लपेटे में लिप्टी हुई है कोई रोख क उसे बता देता है और कोई हस के छुपा देता है वागर फिर भी खुदकुशी उसका हल नहीं है मेरे दोस्त कि दोस्त कि तुमने मुझे दोस का मगर तुम मेरे दोस्ती के लायक नहीं हो क्योंकि दोस्तु वह होता है जो अपने दोस्त को हर काम में कमपोनी दे उसका साथ अगर सब sufficient पासिल लटकने को तैयार हो तो यह मैं तूम को अपना दोस समझा हो उखा क्वास क्या त्यांड सकत G Week उसक्त परन रौठ करते करते हो तुम काम क्या करते हो फटे पुराने कपड़ों में रफू किया करता हूं धागे से लपेटता हूं और कपड़ों को सिया करता हूं कि बोल चमेंगी अच्छा क्योंकि मुझे अभी एक लपेटने वाले की इस्साथ जरूवत थी क्या है मैं फेकता हूं वाज में वह तो जाहिर है तो जितनी भी आइनदार से वखवास किया करूं जो भी आइनपाइशन पगा करूं जो भी बात किया करूं तो मसका रफू कर देना अगर यह खुदकुशी एंसर अरे मुबारक हो जलो उट्वा मियां दोस्त यह मेरा घर है आज से तुम मेरे साथ इसी घर में रहोगे बड़ा शांदार घर है ऐसा घर हमने अपने बच्पने में बाइसकोप में देखा था अब समय है अच्पने में वहें सब्सक्राओं को सब्सक्राइब पाई बना नहीं किरीusi in कवश भूब की वजह से ऐसी आफ़ाए यह हालत कि दे बाव लाइं अधिक दोस्ता है इनकी खाथे रहो खाणा तयार है जी हां कि दूंग रहे पहले इस्ट वाइब नहीं मैं खाना काऊंगा बहुत भूग लगी है नहीं परना नहीं में खाना खाना आए तरफ फिर आए इस तरफ आएए आजाओ मेरे घरीब दोस्त, इधर से आजाओ, आजाओ, इधर से नहीं मेरे दोस्त थो ना, कुडो, नी में वहा दाओ ना अब फूपी ले लूँआ, नी, पपीनी, मैं आताू, पपीनी, एतनी पपी तो मेरी माने भी नी ली थी, इधर अडाओ, चैस्टो आजाओ यह जो, यह मेरे घरीब दोस्त, यह एक पर राष मलाइ खाव, इधर से, मेरे हाद से, एधर दाल भी ओगे, दाल, एक मेरे, यह झालूर के उना हो हो जोकि अअ में सुन सुन यू यू keen पया ऑब Championship यू यूल या, ये काय दिले? टेटेबल मारास बोले देस्टो आशे, जिकान काओ? नुडल्स यू मस्त थाव नुडल्स ये घास? घास नी हो नुडल्स है मेरे गरीब दोस्तु नुडल्स है खराब है? खराब है? थोड़ा हाद खाव ठेज़ देवलब करो तेज देवलब करो रोटी ये इस तो उठा खा उठागे खाओ ऐसा उठा उठागे खाओ बर्दाद के केच्वे लग रहे है क्ये लाओ ये खाना आजा मोने लिए क्ये लाओ ये एग मैं मैं थोड़ा और देना खाने यो मस्ट टेक देश वो मुँ पोचने के लिए यहाँ जोने के लिए था क्या करता है कुछ होएगा तो नहीं कुछ नहीं होगा सिब फिर साफ होजागा सबने सबने मैंने करेब दोस्त इजे इजे कितने उदुने बाट खा रहा हूं क्या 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 बस भर गया? नहीं नहीं इमान से भर गया? नहीं भर गया? क्या मेरे कमर मेरे दोस्त मैं जाता हो लो मेरे खर हमारे हाँ आप आए हमारे हाँ आप सोएंगे आपने आए हमारी क्योपर से जाओं एक जोरी तोए पॉने के रूरे को टावे मेरी जाने में गड़ा दियो जावे जोरी तोए कैसे ए्र गँर एन्ण। तो नहाँ मेरे मेरे लोस्त आए कि देखे चोरा तेरी जद जद गनेटी आवे मेरो जीवे गणों दो के पावे चोरा तेरी जान बचाई है ऐसे सोरिश पुरो देंगे आव हम यहां सोएंगे यहां कहा मेरे दोस्त मैं तुम्हें इससे भी उची जगा पे सुलाओ और यहां से फुलाओ जाएगे यह जगाचि हम यहीं सो जाते यहां सो जाते हैं तो प्रट आटारो ने जा करें हमके पर पेंगे सो मेरे भाई ओँ नहीं उसमें है नीम नीज आई दरसल क्या है हम अपनी चम्र जीटे है और अपनी कप्र में सोते हैं हुआ नहाय थी खुद्दार, नमखलाल और लावारी स्टाइब के आद्मी मेरे तोस्त चलो सोजाओ Mr. Natuallal जब सवेरे उठोगे तो मुगद्दर के सिकंगर वन के उठना लोड नाइट, शब बाखेर आप आप कहा सो रहे हैं? तेरे कदमों मेरे यार तो शब बाखेर केप पी की जान बचाई है, कोई चलो सोजाओ चलो सोजाओ अजए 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 इतना सरदत क्योवरा या अब आयार में नीचे किसे हो गया? ये बद्भू क्यों आरे बिस्तर में से? अरे किसने? अरे बाभुलाल आया साथ चेटिया आया साथ को और है ये भिकारी टाइबाद मी? सार आपके दोस्त है आपी रात को लाए थे अरे दोस्त और ये? ये सर निकलो उसको बाहर निकलो अरे क्या बाहर निकलो? साथ को जब नशी पेचान मुझे चाड रहे थे अरे मैं आपकी जान बचाईये भाई दो अरे मैं आपकी जान बचाएये वाई रिक्या तमीज है विवना आग्मी अरे शराफत का नाजात फैदा उठा लेता है अरे अरे ये ये अरे आदमी ही जाले है मेरे यार मेरे गरीब दोस्त कहा हो यार चलो मेरे साथ तुम्हारे बगार मेरे जिंदिगी अधूरी है क्यों खिला पिला के लाप मरने को दूसरा नहीं मिला किया कैसी बात कर रहे हो मुझ जैसे दोस्त बात मार सकते हैं मगर कभी लाद नहीं मार सकते हैं आओ मेरे साथ नहीं मुझ यह पहुचाना भई चलो मेरे मेरे तुम्हे मेरे साथ चला रहे मुझ पहुचाना यार नहीं यह क्या है यह यह वेरी तकदीर है यह यह सी फटी हुई तकदीर वा... ठीजो एंग आपसे तुमाई तकदीर है मरसरीज अरे क्या हुआ चाराया खाना नहीं खाना मेरे खारीब दोस्त माँ मैँ खाना केलाओ तुमाइ इजड़ ऐसी इजड़ दिर्षाइ के तुम्भी याद करोगे मैं... एक मैं अब आब मेरी पोड़ी मेरे गड़ाइब गड़ाइब दोस्या नहीं है जुन कर सोच रहे हैं। आप वसुभा बुझे नफ्रस देलाद मरके बार निकाल देंगे। कि तुम्हें गलत फैमी हो गई है मैं सिर्फ अपने दुश्मनों को लाद मारता हूं दोस्तों को नहीं यह मैंनी पीदर पाल कोई रोग नादा जिन्दगी के वास्ते सिर्फ सहर के सहारे जिन्दगी कट्टी नहीं चलना तू मुझे दोस्ती का वास्ता देकर मैं जानता हूं तू सुभा मुझे लात मार कर निकालेगा वह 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 नहाय थी आजाद बैराक किसम के कोई नूर लगते हो यार प्रण घटोले में ले जाओ भूपी सुभा उठना तो राम और शाम बन के उठना आप का सुएंगे आपके कादमों में मेरे घरीब दोस्त आपके पैरोख की नीच्छी आपके चप्पल के पास ओके हुआ दिन्टाइब काँए जय हमें च्रह्ती मलेजर गंलू करें planeta ह्वित disposi कि और पध्रमे करें क्टीम मुझे जांगी जांगी लां करें अज़ जंगली कहने दोजी कहता रहे अज़े फैयाज, जोवेन, गुलामसे भाइस, संतोष, परवीन, हमीन, दिलियो, एलो, यह पखलो, तरभ को अटने से पहले, यह सब गटर में जाके भेग दो, एक बाट लिये घर मेरी चाहिए, साब जली निकलो जली, चलो, हाँ, चाय कोई मुझे जंगली कहा है हाँ तिरी किरी किया, हाँ आप अए गुड मार्निंग सार्थ, पास्टर जी यह आप हमें कहा लेया है यह अपनी ओफिस है, अच्छा, बहुत दिनों बाद है ला, इसलिए पहचान नहीं पा रहे है, इन्हें पहचानिए, यह है आपकी मेरी अंटी गुड मॉरिंग केपी साथ, यह मेरी अंटी अरे क्या मेरी अंटी, क्या पुराना घिसेला रिकॉर्ड के माफिब खानन खानन करता है क्या करेगा केपी साथ, बहुत इलाज किया, ऐसा भी खलास हुआ, पर यह बीमारी खलास होने का नामच नहीं लेता, मैं एक काम गश्ट, इसको डालो डॉक्टर के मुह में, और तुम्हारे मुह में वो डालो, जो यह डॉक्टर बोल लेता क्या बाबा? थोड़ा बेरांडी, उसमें अंडा, एक चम जाने का जगा होना मंग था है, काय को एलाने के लिए एक भजार में, डारेक्ट एक नाहीं में, खलास कौन खलास? बीमारी, बीमार नहीं, Master, डोस दे डालो थेंक यू डोस, यह डॉक्टर ब्रेंड यह, इतना सुबह उठने से पहले, और इतना रात को सोने के बाद लेकिन आदमी नसीफ से बड़ा बनता है बीमारी, यह है Mr. Deepak Bajaj, पुरी इनुवस्ती में टॉप किया है, प्रोफेसर अन्मने बेजा आपको प्रोफेसर अन्मने बेजा आपको तशिर्प रखिए Mr. Deepak Bajaj जी नहीं चलो, very good आपने कभी किसी से महबद की है जी नहीं सर, मैंने शादी की है याने के बागी सब लफड़े पैदा होने का कोई स्थवाल ही नहीं उठता very good वाह, क्या साथवीक चैरा है भई तुम्हारा Master Ji Mr. Deepak आज से केकपी गूप अफ इंडस्ट्री के नए चार्टर अगाउंटन्ट है उसके तो Mr. लाली है लाली को बहुत लाली चड़गी है उसको थोड़ी जी गाली पढ़नी चाहिए और Mr. Deepak का प्रकाश पहले आज से इनको एक लाख रुपया मैना और रहने के लिए बंगला और राकी एक कार खड़ी है और कभी भी ये फैमिली के साथ घुमना चाहें तो ये भाहर जा सकते हैं मगर मास्रे जी हम कहा जा रहा है हमारी शान में तब्दिली कहसे हो गई भाई साहब ऐसी जजवाद में बैगे लाग रुपया नहीं पची सथा रुपया और फिर वापकी काविलेत देकर लाग रुपया हो जाएगा थांकियो सार चलिए थांकियो उपर रखों मिश्टर दीपक यह वरी डिसेंट मैं वरी ग्लाइट तो सी यह नाइस में जिए तो अर्स किया है कि महबत को समझना है अगर महबत को समझना है अगर तो दरिया में खूजा कर क्योंकि किनारे पर उखडू बैटने से अंदाज तूफा नहीं होता करना चाहिए था देखने रहे कि हम जुरूरी मीटिंग में थे अम आमा दो दोस्तों से क्या पड़ता मैंने ऐसी कहीं सुन्दरिया सेक्डवार आपकी गोद में देखी है आपका कैरेक्टर जानता हूं आप मेरे कैरेक्टर जानते हैं केपी साब कह रहे थे कि पगार एक लाग तक हो सकती है क्या मेरी पगार लाख रुपया अरे सुंदरी और करीबाओ नहीं कि ये लिए दिपक बजमाट को उसकती है आपकी नहीं कि लाक रुपया पगार उसकी कि सारी जिंदगी चंचा गरी की मैंने कि अगर उसकी मानदारी की कीमत लाक रुपया हो सकती है है कि मेरी बैमानी 슈ंदने कि कि सिम्ला में मैं अपने चंद दोस्तों के साथ एक बर्फिले टीले पर खड़ा कुछ फेक रहा था और सर्थी घजब की पूर रही थी कि याने कि इतनी कि मेरे मुझ से बात निकली और हवा में जम गई भाई केपी साहब हम आपकी सराथ में इसका मसलब यह तो नहीं हुआ आप कुछ भी ठोकते रहा हम सुनते रहें केपी साहब अन मेरे मतलब है कर आप क्या सोचते हैं कि नहीं ठोकता हूं आप लोग समझते हैं कि मैं फेकता हूं कि मास्टर जील है अणे भाई हम मताते हैं कि असलियत क्या है आपने सुना होगा कि सर्दियों में मूह निकलती है तो इनके मुह से भी भाप निकली है भाप के साथ बात निकली सर्दी ज्यादा थी तो भाप जमी तो भाप के साथ भाप जमी है अब मैं आपको भूपाल के जंगलों का किस्ता सुनाता हूं क्या वह भी बात जमी नहीं बात क्यों जमीक भाई वह पर मैं शिकार करने के आथा तो जंगल में ऐसा कुछ हुआ के मैं और मेरे चंद साथी थे और हम लोग शिगार कर रहे थे और आदम खोर शेर लेटा हुआ था अब मेरी नदर शेर पे पड़ी मैंने उठाई अपनी बंदू और दागदी गोली शेर पे अब शेर भी स्थाला स्थमार था शेर भाग रहा है मेरी गोली भी पिछे भाग रही है प्षेर आगे आगे गोली पिछे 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 प्षेर ने मुड़ के देखा और सोचा कि मैं दाय मुड़ जाओ ओ दाय मुड़ गया है अब गोली भी मेरी थी गोली भी धाय मुड़ गई हाँ अब शेर भाग रहा है गोली भी भाग दिया, शेर बाई मुड़ गया, तो गोली भी बाई मुड़ गया, तो शेर टेंशन में आ गया, अब शेर छलाग मारके पेड़ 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 चड़ गया, गोली भी छलाग मारके पेड़ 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 चड़ गया, अब शेर एक डाल से तुसी डाल प पें दूसरी डाल इस तीसरा गोलीवीश शेर डाल डॉली पाध पाध आफष्य इस डाल से उजड़ पर कूद रहा है कूद रहा है कूद रहा है और गोली भी कूद रही है मेरी गोली थी पूजरी थी वो अपना अब शियर ओपड की तरह इंशन में आके बैड़ गया कि यह गोली का चक्कर क्या है आखिर किसने अमाली अब गोली भी सामने खड़ी जै कि मैं तर लगूंगी मैं तर लगूंगी उधर तुरह उन को सोचा और देखा कि सामने खड़ा थो खक्ड़े में गूद गया कर बदे गोली और तब जाकर गोली लगी है और शेट मौरा है लाहोल विला को अपरे बाब आप एसी बंडल वाजी पहले कभी नहीं तो आप लोग समझ रहा है फिर सरे फेक रहा हूं प्रेक लेता हूं अब तुमने तो कपड़ा फाड के चीतला कर दिया मेरा बाप नहीं सी सकता उसको यह अपने बस की बाथ मास्टर जी अरे यार आपने तो सर्या बेदेती करा दी मेरी मायों माफ करना आज थोड़ा ज्यादा हो गया है मैं चलता हूं आप लोग ने जिस होसला अवजाई से मुझे छेला है कौन किरा मैं किरा तो मैं समझा मैं किरा नहीं नहीं आप कैसे किर सकते हैं आपने शराप थोड़ी पी ती आपने तो सिर्फ गिलास थामा था पी तो हम रहे थे इतना मत पिया करो मस्तर हम हम अधिया करो मासेल जी आज हम लोग इस मोटर साइकल पर सवाने करें हैं मॉस यह अप उनका वाइक है तो क्या हुआ और आप इनको हमारी मर्सेडीज की चापी दीजिए इस फट फटिया के बदले यह मर्सीडीज जीजे आज से इस मौले में आना जाना बंद वो क्यों अरे किल किसी का जोपड़ा पसंद आ जाएगा तो आपके मेरा बंगलर रख ले अपना जोपड़ा मुझे दे जहां रहेगा अपनी रोशनी लुटाएगा कि किसी चराक का मा अब वाइटान नहीं है वाइटान नहीं है वाइटान यह मेरा एड्रस है और इतना याद रख कि तु सिर्फ एक रात का शंशाह है कल सुबद उत्रेगी ना तो गाड़ी लाकि साब की घर पे छोड़ देना और अपनी फट अडिया आके ले जाना अगर बचीतो आश्टर आपको यह मदा मिलता है वार सिर्फ में अब बताइए आपको यह मदा मिलता है वार सिर्फ में इससे ज्यादा मज़ा तो साइकल पर मिल जाता मिया इंशालला अगली बार साइकल पर चले हैं सामने देखिए दो फटपडियां आ रही है क्या कर रहे हैं आपको चड़ गई है वो दो फटपड़ी नहीं बलके एक टेमपो है रहे मिया हमने भी बच्पने में अंधिरे मे बहुत गोड़ा गाड़ियां चलाई हैं लानत से आपके बच्पने पर मियां क्यों लानत से मियां क्या हो यह हुजूर अरे क्रवराट में हमें छोटा बातरूम आगिया है मैदान हाजिरे गंदा कीजिए गंदा अभी आए भाई बहुत जोर सारी तो लोट आईएगा एक मिनिट भाई आतने बहुत जोर से उफ अरे नेकलना जाए अचाहा हुए अचाहा हुए अचाहा बीलकुल लाहो बलाखुवत अरे भाई हलके हो गए चला मिया चला है हलके पने की क्यों पैसे है या दू है ना बहुत ने ताइकिल की सवारी का शौक था ना बहुत यह खरी दिया और घर आ जाईएगा अभी हम आपके साथ चलेंगे अब आप हमारे साथ उटने बटने के काबिल नहीं रहें मास्टर क्यों आचानक हमारी काबिलियत में क्या फरका गया वही छोड़ा बात्रूम जो है वो कमीज के नहीं पतलून के बटन खोल के किया जाता है अरे मालूम है मिया हमने भी तो पतलून के ही बटन हमाला हावल वला कुवर रहना थे शराप पर और शराप बीने वाले पर इंसान को अपने बटन तक काईटरस याद नहीं रहता ठूट अब आश्टर जी हमारी वाली दोगा दे गई यार नहीं हमारी वाली नहीं है इनकी वाली है आओ बैटू नाइसवर मां टैक्सी से चला जाओंगा गाड़ी बिखड़ गई बैटो बैटो आरे हमारा बच चले तो अपने हर वरकर को एक गाड़ी दे दे यार फिलाल लिप्ट दे दीजिए गाड़ी बाद में दीजिए बैट जो नहीं है वैसे मास्ट अरे कुछ नहीं है अगर तकलीफ नहीं हो तो अंदर चलकर एक प्याला चाय हो जाए चाय मिया इस वक्त चाय अब यह तो श्याम की तौहीं के बराबर आए या मास्टर जी समझाए इसको छोड़ा ना अपना आदमी इसकी बात को क्या रफू करना मिया आपकी चाय उधार रहें बर फिर कभी लेकिन अगली बार इंकार नहीं करेंगे तैंकिसर निकाली हरके से औरों के लिए गुना सही बहुत अच्छे हम पिए तो सवाब बनती है अरे सौ गमों को निचोड़ने के बाद एक पत्रा शराब बनती है कर दो एक पत्राब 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 बनती है कर दो एक आख पत्राब मैं तुम्हारे साथ हूँ जिन्दगी भर तुम मेरे साथ हूँ मेरे लबों से तेरे लबों को मैं चूनू सुभ शाम रात दिन मांगती हूँ ये दुआ नहीं किसी मोड़ पे कभी आओ ना हम जुदा मैं तुम्हारे साथ हूँ जिन्दगी भर तुम मेरे साथ हूँ मैं तुम्हारे साथ हूँ जिन्दगी भर तुम मेरे साथ हूँ खिली खिली धूप हो जवा जवा शाम हो मेरे लबों पे सदम सिर्फ तेरा दाम हो तेरा ही हयाल हो तेरा ही सुरूर हो सजन तेरे प्यार का मांग में सिंदूर हो हाथों में ये हाथ हो मैं तुम्हारे साथ हूँ जिन्दगी भर तुम मेरे साथ हो चंदा सितारे बिन्द्या तुम्हारी फूनम की तुम रात हो सुल्फे तुम्हारी काली घटा तुम सावन की बरसात हो पागों में कलिया कलियों में खुश्बू खुश्बू की तुम बात हो मैं तुम्हारे साथ हूँ जिन्दगी भर तुम मेरे साथ हो मैं तुम्हारे साथ हूँ जिन्दगी भर तुम मेरे साथ हो आखे मेरी बस देखे तुम ही तुम खाहों की बात हो होटों पे नह में उनमें दुआए तुम्हार की साथ हो सीने में छोटा सा एक दिल है तुम्हारे साथ हूँ जिन्दगी भर तुम मेरे साथ हो मर तुम्हारे साथ हूँ जिन्दगी भर तुम मेरे साथ हो मर तुम्हारे साथ हूँ जिन्दगी भर तुम मेरे साथ हो मर तुम्हारे साथ हूँ जिन्दगी भर तुम मेरे साथ हो के पी जो तुम्हें भूल गया है उसे याद करके रोना अच्छा नहीं है वो मुझे याद नहीं आई मास्टर नजर आ गई उसके आज के दिदार ने मेरे कल के जख्मों को हरा कर दिया मैं दर्थ से तड़ा पुठा हूं मास्टर तूटकर प्यार किया था मैंने उससे नहीं केपी लेकिन अब वो किसी और की हो चुकी है वो किसी और की हो सकती है लेकिन मैंने तो किसी और को नहीं अपनाया उसने किसी और का हाथ थाम लिया लेकिन मैं तो आज भी उसकी तस्वी हुआ क्या था है जक्तियों के जेलने को चाहिए पथर का दिल हाथ भर का हो कलेजा दिल लगाने के लिए मैं एक मेकनिक था मास्टर ओशित अरे यह हिरो अरे यह सावा सच मुझका हिरो लगता है सुनिए जब प्लीज बने गारी को देखिये स्टार्ट नी हो रही है किसकी नजर लग गई इसे देखने में तो कमाल है मैं तो इसे हमेशे आते जाते देखता हूं यह तो आते जाते लड़कियों को देखता भी है मैं सुनता भी हूं यह तो सुनता भी है लगता है आज की पार्टी तो गई ओ नौ जरा स्टार्ट करके देखिये कितने पैसे हुए मैं आपका पडोसी हूं कोई वेगाना नहीं और अपने पडोसियों से भला कोई पैसे लेता है कि पूजा इसके पैसे दे वरना यह ऐसी वसूली करेगा कि तू जिन्दीगी पर याद करेगी अरे चल हट आप लोगों ने कुछ फरमाया नहीं इस शेहर का क्या होगा यार कि अ क्या आपकी गाड़ी फिर से बिगड़ गई क्या नहीं मैं घर जा रही थी मगर आप अभी तक काम कर रहे हैं क्या करें हम गरीबों के जिन्दकी खतम हो जाती हैं मगर हमारे काम खतम नहीं होते मतलब आप पूरी राथ सोएंगे नहीं जी नहीं मेरी नीन तो वो ले गया जिसकी यह बिगड़ी में कार है अजीब सी बात है जिसकी बिगड़ी है वो सोया है और बनाने वाला अपनी नीन गौप बैठा है नसीब की बात है गुद नाइट वेरी गुद नाइट थैंक यू हुँ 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 आईए मैं आपको घर छोड़ दू जेरे शुक्रिया बस आएगे ने बसते चला जाओ हम आपके पडोसी है कोई बेगाने नहीं हम आप कीजी हुजूर हम भी पडोसी उनसे पैसे नहीं लिते पैचे लई स्वीटा थेंकिए एह मिस्टर जब ड्रावर गारी चलाता है तो बीछे बैठते लेकिन जब कोई अपना चलाता है तो साथ में बैठते हैं आजा थी तो क्या है कि पहलो टुक्त को जा रहे हों रुप जाओ नहीं हो अगया है यह क्या मॉलीओं की तरह सेथी बजाते हो और क्या अकरता अगर तो अनाम लेके पुकारता था तो तुमसे पहले बाप निचे उतराता कोई दूसरा तरीका नहीं मुझे बुलाने का है ना मेरे दूस्त लोग बुलाते हैं मैंसे बुलाओ कैसे तुम कोई अच्छा म्यूसिकल इंस्टूमिन ने बचा सकते यू मेन बाजा पेश्रम कही को बोला था म्यूजिकल इंस्टूमिन बचाने को पूंगी सारी रात पूंगी बचाते रहो अगर मैं तेले पास नहीं आने वली बच्छा ॰ाँ यू प्छू Tian fps प्बंखर वार है कि उना फडस्या हुष को जड़ude प्ट alleinे उड़ी नूफसा çek। पाँ! पेगओनां, पेगओन! जब लुचिए पतरु आपनां, नहीं करते हैं वे दो तुकियाने का क्रिश्णा लेकिन तुम निये पुणगी के बारे में सोचा कैसे ऐसा नहीं रोसकता कि हम लग बगईर कुछ बजाया बजाया हुए ये लो आज के बाद तुम्हें महुत और बजाया करना है मालूम है बड़े आदमी का घर कैसे पैचना चाहता है जब उसके घर में पार्टी हो और गाडियों के लंबी लाइन लगी हो अर हां अपने बंगले का गेट जाली होना होना चाहिए अरे जो अंदर नहीं आ सकता वह कम से कम बंगले को भाज देखकर खुश हो जाए हम जैसे लोग तो बंगले को जाली में से देखकर ही खुश हो जाते हैं हाँ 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 है लेकिन लॉन अपना छोटा नहीं या बढ़ाना चाहिए पॉर्ष में गाड़ी रुखने के बाद जब शौफर दर्वाजा खोले तो लगना चाहिए कि पार्टी सॉल्ड है हाँ और जब हॉल में एंटर करें तो राज कपुर की फिल्मी सेट की तरह सी मेरी जानी चाहिए ये उपर माता हां लेकिन उपर अपना बेट रूम हां और हुजूर जब दर्वाजा खोला तो जन्नत मुश्किल है मगर ना मुम्किन नहीं कृष्णा अब हमें शादी कर देनी चाहिए देखो फुजा में गरीव आदमी हूँ और मेरे माबाब भी नहीं तो क्या हुआ ना मेरा कोई सखी कारोबार है और ना है कोई पक्की नौकरी तो क्या हुआ ना मैं तुम्हें होटलों में लेया सकता हूँ और ना ही अच्छा खाना खिला सकता हूँ तो क्या हुआ ना मेरे पास सार छुपाने के लिए जट है और ना ही और ना घूमने के लिए गारी तो क्या हुआ अच्छा तो क्या हुआ तो क्या हुआ तुम्हारे बापा ने अगर इंकार कर दिया तो तो क्या हुआ अरे बुद्धु शादी मुझे करनी है या मेरे पापा को दो जो कुझे करनी है तूरु जो करनी है फिर इतनी हरीव की खो गए थे हम मुद्धत की प्यास थी तेरे होटों का रस्पिया तेरे हसीन जिस्म को नजरों से छुलिया जादू बिखेर दी थी समंदर की तरहवा सिंदूर बन गया था हरिक जवारित का आंके खुली खुली थी मगर सो गई थे हम थे इतने करीब के एक हो गई थे हम प्राइब के खुली थे हम प्राइब के हो गई थे हम कंगी थे हम कर दू प्राइब के में प्राइब के यूया गुली थे हम सांसों की दर्मियां हर बात हो रही थी हामोश थी जुआ हर मां से मत रही थी बहारों की तीज पर एह सांस की गर्मी थी दोनों की बेखबर दोनों जहां तो बैवे बुला तो गई थी हम फिर कितनी हरीब की खो गई थी हम से में परके सरकों के खो गई थे हम थे इतने खरीब के हो गई थे हम खो गई थे हम हो गई थे हम सो गई थे हम आउन यह रहा हमारा गरीब खाना यह गरीब खाना है कॉन पट्वीज बदमांश है जह देखो तुम्हेश बनकर बैटना है जी आ यू हव तो इंप्रेस्ट माइ फादर ठीके ए पुजा बाभू गड़ाक तो लिए ला रामदीन नमस्ते पापा ये कृष्णा है आओ कृष्णा आओ कृष्णा आओ वेल्कम कृष्णा वेल्कम वेल्कम टू मैं हावस पुजा मेरी इकलोती बेती है और उसकी पसंद पर मुझे पूरा भरोसा है अरे पुजा कृष्णा का मुव मिठा नहीं कराओगी मैं अब भी आई पापा आप चाय पेंगे जरूर कृष्णा को हमारे बागान की चाय पिलाओ अधिया बेठो काहा रहती हो बेटा फिलहाल अपने दोस्त के साथ लवली गेस्ट हाउस ब रहता हूं अगर बहुत जल्द कुछ कर लूंगा मैं अपना कौन से कॉलेज में पड़े हो कॉलेज नहीं मैंने भारत टेक्निकल इस्ट्शूट में मेकनिकल राफ्मेंन का डिप्लोमा किया है तुमारी फेक्ट्री का है जी मैं मिल्लर ओटर कंपणी में स्टॉक कीपर का काम करता हूं मगर मेरे काम से बहुत खुश है वो बहुत जल्दी प्रमालेंट कर देंगे और तुमारे माबाप जी मैं अनाध हूं लेकिन पुजा अभी नादान है मगर तुम्में एक बड़े आत्मी बनने के सारी गुर मौझूद है तुमारी नजर की दाद देनी पड़ेगी ये लीजे ये पुजा की मां है मेरे घर की लक्षमी पेटा ये पांच लाक रुपए हैं मेरे खाल से इतने पैसे काफी हैं अपनी फेक्टरी खोलने के लिए क्योंकि मैं नहीं चाहता कि जो मेरी बेटी से शादी करें लोग उसे गरिब करें पुजा बेटी मुझे तुमारी पसंद पसंद है आज पहली बार मुझे अपने बाप की कमी महसूस हो रही है अच्छा पुजा में चलता हूँ और उसक्त लोट कराऊंगा जब तुम्हारे पापा को मुझे अपना दामाद कहने में फक्र महसूस होगा बेटा लेकिन तुमने कुछ लिया नहीं कुट्य को घी हजब नहीं होता दयाल साब मगर बुझे तुम मेरा इंतिजार करना है मैं जरूर लोट कराऊंगा और बहुत बड़ा आदमी बन कराऊंगा सिर्फ तुम्हारे लिए क्योंकि तुम मेरी जिन्दगी हो मेरी जिन्दगी का मकसद हो और मैं तुम्हारे लिए कुछ भी कर सकता हूँ क्रिष्णा, क्रिष्णा सर मैं क्रिष्णा बुल रहा हूँ क्रिष्णा? ओ, क्रिष्णा, कैसे हो? चीक रो, सर पुजा से बात कर सकता हूँ अरे भई बड़े आदमी बन गए के अभी तक वही कुत्ते हो जिसे घी हजब नहीं होता क्रिष्णा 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 एक छुराले मत जे पुरे कुल जावे मोने वारी वारी मन में यावे छुराले ऑार्ट पया डे सकतुआ कि जावे मन uniforms ऑच्षोन हिंँ िमानी कि अपै circularly वारी मन में आप पुराले यंच हो आजक ह्ता है यारी शैया unit कि दर्सन और तिलक के लिए आप टाइम निकाल ही लेते हैं तिलक लगाने से मेरा शांत मन को बड़ी शांती बिलती है पंडीची कि अरुड़ा बजय को बड़ी का अरुड़ीची उकी रपी लगाने से मुझ देफे बाइम निकाल रेक्ट ले जगानाल निकाल गाईम Summa कि अरुड़ा को अरुड़ा है लुड़ा कि बुड़ा युड़ा पनाल अख बाईम One कि तेड़ी कि अधी पैटी माबाप जो कुछ भी करते हैं और अवलाद की खुशी के लिए करते हैं कि इंसान जो कुछ भी चाहता है वो उसे मिल जाए ज़रूरी नहीं है बेटे मेरे पास तुम्हें देने के लिए नसीहते और दुआओं के अलावा और कुछ नहीं है इन्हें अपने आचल में बांद लेना अब तुम्हारे संस्कार ही मैस्री की पगड़ी है अगर तुम्हें आपनी खुवी चीज अब नजर भी आए तो चेरे से गुंगट उठाकर भी मत देखना है अब बस यही कहानी है मेरी इस दुनिया में तौलत पैदा करना बड़ा असान है मगर किसी के दिल में घर बनाना बड़ा कठिन है भरे सावन में रिगस्तान लगता है यह घर मेरा खाली मकान लगता है मास्टर हम तो गए मास्टर हम तो गए कभी जो भूप कभी जो भूलना क्या हो नचाने क्यों मेरे दिल बर मुझे तुम यादाते हो मुझे तुम यादाते हो मुझे तुम यादाते हो कभी जो भूलना क्या हो नजाने क्यों मेरे दिल बर मुझे तुम यादाते हो मुझे तुम यादाते हो मुझे तुम यादाते हो कभी सावन के मौसम में अगर गाये कहीं कोयल कभी सावन के मौसम में अगर गाये कहीं कोयल किसी महंदी की तहनी पर नजाने क्यों मेरे दिल बर मुझे तुम यादाते हो मुझे तुम यादाते हो मुझे तुम यादाते हो किसी के हाथ से छुख अगर शीशे का पैमाना किसी के हाथ से छुख अगर शीशे का पैमाना छलक चाए अगर सागर नजाने क्यों मेरे दिल बर मुझे तुम यादाते हो मुझे तुम यादाते हो मुझे तुम यादाते हो कभी जो हो लेना चाहूं नजाने क्यों मेरे दिल बर मुझे तुम यादाते हो मुझे तुम यादाते हो मुझे तुम यादाते हो मुझे क्यों यादाते हो मुझे क्यों यादाते हो मुझे क्यों यादाते हो मुझे क्यों यादाते हो पूजा क्या तुम जानती हो केपी साब अपना बद्दे नहीं मनाना चाहते थे लेकिन विचारे करते भी क्या काड़ जो पहले बढ़ चुके थे हाँ पहले मैं भी नहीं जानता था कि केपी साब ऐसे क्यूं है मगर बाद में पता चला कि वो तो एक मामूली मेकैनिक थे बूली गया जानती हो उनके घर का नाम क्या है क्या पूजा हॉस पीस करोड हवेली की दाम उन्होंने 21 करोड दिये सिर्फ इसलिए कैसा घर चाहिए था तुरे शेहर में ऐसी हवेली नहीं है और इसलिए उनने राजा साब की हवेली खरीब ली मालूमें बड़े आदमी का घर कैसे पैचाना चाता है जब उसके घर में पाटी हो अब गाडियों के लंडी लाइन लगी हो अब हाँ अपने बंगले का गेट जलियों लोना चाहिए अरे जो अंदर नहीं आ सकता वो कम से कम बंगले को भाज देखका खुश हो जाए पुश में गारी रुखने के बाद जब शौफर दर्वाजा खुले तो लगना चाहिए कि पाजी स्टॉलर है आओ पुजा चले हाँ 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 थे लाली स्टी नमस्त्र यृम आपको पहलेश दिखाता हूं आये आये रामा रामा क्या पहले से इसक्यूज में इनको पार इसलिए आए भाबी जी आए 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 सुना है केपी साब निया महल अपनी महभूबा की पसंद से बनाया था लेकिन किसमत का खेल देखिए भाबी जी उस बेचारी की शादी कहीं और हो गई रामा रामा जब हॉल में एंटर करें तो राज कपुल की फिल्मी सेट की तरह सीडी जानी चाहिए उपर अरे ये तो कुछ भी नहीं है भाबी जी उपर जाके देखें बहुत सी कमाल की चीज़े हैं देखने लाइक रामा रामा जाट की बधने हीज़े हैं चाहिए उपरी को। कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो रामा रामा ताज के नीचे तो सिर्फ मुम्ताज है लेकिन इस शीष महल में कई राज दफन है पूजा जी घबराये नहीं भाबे जी बिल्कुल नहीं घबरायेगा मैंने कुछ नहीं देखा कुछ नहीं देखा रामा रामा पूजा तीपक बाबु भार आपको ढून रहे हैं रामा रामा अब मैंने कुछ नहीं देखा भाबी जी रामा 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 पूजा अरे तुम उपर थी मैं तुम्हें नीचे ढून रहा था तेख लिया महल क्या हुआ पूजा तुम कुछ परिशान से लग रही हो नहीं दो यह परिशान नहीं है महल को देखे थोड़ी हारान है रामा रामा आओ चलो बाहर चलते हैं मैं तुम्हें केपी साब से मिलाता हूं रामा रामा आप जियो हजारों साल हर साल के दिन हो पचास हजार मुझे को लंबी उम्र की दुआ न दो जितनी गुजरी ना गवार गुजरी है मुझे इस बात की खुशी नहीं है कि आज मेरा जनन दिन है बलके इस बात की खुशी है कि मेरे घम भरी जिंदगी का चलो एक और साल कम तो हुआ जिंदगी की उमर इनके दुश्मनों की काम हो नहीं तो कहता हूं भाईयो इस मेफिल की उमर भी इनको लग जाए क्यों रामा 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 हुआ हुुुआ हुआ हु लुठी कूछ को की श केते और ओन्स इंदगी तो कुछ की मेरे लुक युश्मनों ढया देंकर फॉम earn तुम्हारे लिए ही मैंने शराब पी है तुम्हारे लिए ही मैंने शराब पी है तुम्हारे लिए ही मैंने शराब पी है किया वात वाइदे रामजी देखे जोरा ले मते जे पूरे कुछावे मोने वारी वारी मन में यावे जोरा ले विल मुजिक, विल साउन, मुजिक गए, सोवर मंदिर स्टूडियो एक जोरी तेरो जोवने काबूह कारे ले मैंने तो तुम्हे त्यार किया मैं पागल आशिक बेचारा मुझे हस हस के तुमने मारा एक खाश बता पहले होता वो कर बरबाद न मैं रोता तुम हीने मेरी जिन्दगी खराब की है तुम्हारे लिए ही मैंने शराब भी है तुम्हे ने मेरी जिन्दगी खराब की है करना करें तुम्हें करूं तुम्हे लगी है इंही की महर्बानियों से शाब का ये हाल है किसे क्या बोले क्यों जीता हूँ अपने जखमों को सीता हूँ बुल्याद जले है सीने में आए नमजा अव जीने में किस चाहत काई ना मिला एक पल न कही आरा मिला तुम हीने मेरी जिन्दगी हराव की है तुम्हारे लिए ही मैंने शराव पी है तुम हीने मेरी जिन्दगी हराव की है तुम ही जिन्दगी हराव की है तुम हम एक एक घिन्दगी हराव की है पुझा पुझा ये पुझा अरे पगली कि इसमें तेरा क्या कुसूर था तू क्यू रो रही है मैं जानता हूं पूझा कि तुम मुझस बहुत प्यार करती हो और मेरे सिवा कोई तुम्हारे ख्याल में भी निया सकता है मैं तो सोच में नी सकता था कि जिस आत्मी को कल तक मैं एक देवता समझता था वो इतनी किरिवी हरकत कर सकता है मैं उसे कभी माफ नहीं करूँगा मैं आज ही उसके नौकरी छोड़ दूगा लोटा दूगा उसके देवी बंगले और गाड़ी की चाबियां किसे शैतान की दिवी सौख हाथ से किसे इनसान की दिवी खेराथ से अदा अच्छी है कल रात को जो कुछ भी हुआ माश्टर मुझे इस बात का बहुत अफसूस समझ में नहीं आता मैं क्या करूँ एक काम करो तुम जाकर से माफी मागो अगर तुमने उससे माफी मागी तुसकी नजरों में तुम्हारा कद और उचावा जायागा लेकिन क्या वो मुझे माफ करेगी यूंहें करेगी शुर्फ तुमने उससे प्यार नहीं किया था उसने भी कभी तुमसे प्यार किया था वो तुमारी भावनों को जरू समझेगी को कि कि कल राज जो कुछ भी हुआ मैं उसके लिए बहुत शर्मिन हूँ दरसल कल मैं अपने अतीद के उस टूटे वे मंदिर में चला गया था जहां कभी मैं किसी पूजा की पूजा किया करता था तुम्हारा अतीद मेरा आज और मेरा मुस्तक्विन दोनों विगाड़ती का तुम एक मेकानिक थे ना एक मेकानिक फिगड़ी हुई को बनाता है पनी को विगाड़ता नहीं प्लीज मेरे ख्रयाशी तबाह मत करना पूजा किस अतीद की बात कर रहे हो तुम मुझे देखकर तुम्हें तुम्हारा अतीद याद आया मिरी मांग का सिंदूर और गले का मंगल सूद्र यह क्योंने नज़र आया तुम्हें तुम्हें क्यों भूल गए कि अब मैं तुम्हारी पूजाने बल्कि किसी की पत्ती हूँ कर रात जो कुछ भी हुआ वो तुम्हारी ख्वाइश थी तुम्हारे अंदर आज भी मुझे पानी की हसरत जिंदा है तुम मेरे पती मेरे घर पर इसलिए महरमानों ताकि उसकी आड में तुम मुझ तक पहुंच सको लेकिन अब मैं तुम्हारी पहुंच से बहुत दूर ह चुकी हुँ अब तुम्हें इंसां तो दूर लेगता बंगे भी हासल नहीं कषकतेगा कभी नहीं किसी आपिले दूर्य कि मैं मैं अपनी कल की गलती के लिए बूजा से माफी मांगने आया है जा आफ की माथी बहुत खुथ्भाना है दूसरी मुलाकात का मैंने अपना इस्तीफा और तुम्हारे दिये हुए बंगले और कार की चाबियां तुम्हारे दफ्तर में छोड़ दी हैं मुझे उमीद है कि आज के बाद तुम मेरी बीवी की तरफ नहीं देखोगे दीपक तुम मुझे गलत समझ रहे हो मैंने तुम्हें नौकरी तुम्हारी डिगरी देख कर दी थी तुम्हारी बीवी देख कर नहीं मिस्टर कृष्णट प्रसाथ इस वक्ट मेरे घर में मेरी बीवी के सिवा और कोई नहीं है जब तुम भीड में सब के सामने उसे किस कर सकते हो, तो अकेले में लिपाक! तुमुझे अनकर अरजमन्तों में समाच समझ जो नौकरी और प्रमोशन के लिए अपनी बीवी का गलत इसमाल करके उसरो लाते है मैं जाता हूं तुम बहुत बड़े आद्मी हो लेकिन मेरी आन मेरी आपरू से बड़े लाई मैं तुझे इस कदर जलील कर दूँगा कि तु किसी को अपना मूद दिखाने काबल नहीं रहेगा समझे तुम मेरे पती मेरे घर पे इसलिए महरबानत तक उसकी आर्मे तुम मुझ तक पौत तको तुम्हारे अंदर आज वी मुझे पानी के हच्च्च जिन्दा है तुम मुझे अनका रजमन्सों मेंसे मत समझ मूद दिखाने काबल नहीं रहेगा समझे मूद दिखाने काबल नहीं रहेगा समझे मूद दिखाने काबल नहीं रहेगा समझे कि बॉटचरीं थीया श yok कि पुछर यह रह श जज dee जाह सो तो हमें ध्लिल करेगा परसाब को दलिल करेगा हाट जा फूजा क्योंता कुस्टा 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 क्योंता से अजाव कि कर दो राद कि Ikूए अहावा है कि अजावावा है कि अजाब कि अजाव आए रामा रामा क्या बात है लाली यह सब क्या है निस्टर दीपर आप पर चार्ज है आपने केपी ग्रूप इंडुस्टीस का लाख रुप्या का गवन किया है दिपा को जेल विजवा दिया रामा रामा हजूर आपसे एक बात कहनो तो मैं भूल ली गया उस दिन पार्टी वाले दिन दिपा की पत्नी मेल देखने आई थी आपके चैंबर में घुश कर अपनी तस्वीरे देख रही थी मैं अचानक वह पर पहुंच गया मुझे देखते कि समझदार हो रामा रामा हजूर मैंने आपका नमक आया है आपकी यह बात मैं भार जाके किसी जिसने अपनी पहली महबबत से जंग का एलान कर दिया है मिस्टर बजाई मेरी समझ में यह नहीं आता कि आपको मैं कैसे समझाओं आपका केस बिल्कुल एक तरफा है इसमें कोई गम नहीं है आपके बेटे को सजा से कोई बचा नहीं सकता पाबुजी पाबुजी रो मत मेरे बच्चों नसीब यब बिन मांगे कुछ डेता है बिना पूछे छीन भी लेता है क्रिशन प्रसाद ने हमें जो कुछ दिया था वो ब्याज के साथ वुसूल कर लिया अब तुम ही बताओ कि जिस बच्चे ने चोरी से मां का दू तक नहीं पिया उस पर लाखों के फ्रॉट का इल्साम लगा दिया गया बाबुजी आपने कोर्ट में अपिल की कहां अपिल करूं बेटी मुझे तो ऐसा लग रहा है कि ये काहिदे कानून हम गरीबों को इनसाफ दिलाने के लिए नहीं बलके अमीरों की सहूरियत के लिए हैं कोई फकीर मेरा केस लड़ने को तयारी नहीं है अरे मैं तो धक है कानून को दुआई देते देते के पी सहब मैं आपसे अपने बेटे की रहाई की भीक मांगने आया हूँ करिश्न प्रसाद मांगने वाले को सिर्फ भीक देता है मगर तुम उन भीकारियों मेंसे हो जो सिर्फ दुदकार के काबिल है सचाए क्या है हुदूर ये तो मैं नहीं जानता मगर मैं ये जरूर जानता हूँ कि जिसे आप ऐसा बड़ा आदमी मुझरिम कह दे उसे बेकुसूर कोई भी साविट नहीं कर सकता आपके तहर ने मेरी कमर तोड़ दी है हुदूर मैं आपके सामने हाथ चोड़ता हूँ मेरे दी पर कुछ छोड़ दीजिए जोरी तेरो जोवने का बुआ का रहे ले ना के देने देले पैदो तीरा जदा रहे ले जोरी तेरो और क्या सिखे रहे ये वाई रिंको दुख्टी पुरा देखे जोरा मेरो जोवने जोगा खावे तू तो मिले वे जानते हैं वे भी कि उसने मुझे जलील किया? मेरी कमपनी में लाग हो रुपे का गवन किया? क्रिश्न प्रसाथ इज़त और दौलत दोनों को एक साथ गवा कर खुश रहने वालों में इसना नहीं है रह्म कीजी मुझे मैं बहुत ठक गया हूँ मेरे बूढे कंदों पे एक बदनामी को बहुत बड़ा बोज आपड़ा है छोड़ दीजे मेरे बेटे को ठीक मैं तुम्हारे बेटे को छोड़ देता हूँ तुम अपनी बहु को मेरे पास भेज़ दो क्रिश्ण प्रसाद कमीने ये किसी गरीब की गर्दन नहीं है एक टाइकून का गिर्यपान है उड़ा के भार फिक दो इने कमीने पहले मेरे बेटे को फ़दा दिया अब मुझे मेरी बहु मांगता है अब है मैं तो तुझे देवता समच्चा था और तू निकला सिर्फ एक आदमी और वो भी एक नीज और गिरा हुआ आदमी मित जाएगा तू बरबाद हो जाएगा तू लोग ठूकेंगे तेरे इतिहास पर और लानत भेजेंगे तेरी हस्ती पर ये नेरी बद्दुआ है तेरे लिए समझे ये मेरा श्रॉप है तुझ आज मुझे पहली मर्ता पता चला कि इतने वड़े में रहने वाला शक्स इतना च्छोटा भी हो सकता है रे जिस महबत को अपनी महबत के बल से हासिल ना कर सका उस महबत को अपनी कायरता चल कबड़ तो कर ना चाता है आज मुझे पता चला कि तेरे मासूम और भॉले चेरे के पीछे एक शैटान एक भेडिया रहता है तो महबत में मिटा जरूर है मगर महबत के फलसिफे को नहीं समझा तू बहुत तूंचा फलसिफा है और मैं यहां तेरी शरारतों को रफू करने आया था STEP-Doll को रफू नहीं कर सकताु मैं मज़ा रहूं मुझे किसी की जरूरत नहीं हूं अरे जब मैंने अपने दिल में रहने वालों के जाने का अफसोस नहीं किया तो घर से जाने वालों की परवा क्या करूंगा मास्टर तो सिर्फ बातों की चिंदिया रफू कर सकता है दिलों के चिथरों को ना आए चल जा कोई जरूत नहीं है मुझे किसी के अब बाबुजी क्या करेशन प्रसाद ने अरे कहेगा तो और वो खुद दीपक को छुड़ाएगा आखिर वो भी तो किछी का बेटा है वो भी तो समझता होगा कि बेटे पर हुए अन्यां है बाप को किस तरह रुलाते हैं उन्होंने कहां क्या बाबुजी कहां ना वो छु मेरे चेरे पे घुंगट नहीं है मैं आपकी आखों में अपमान के आशू देख रही हूं कोई ऐसी कड़ी बात अब सुनकर आये हैं जिसे कहते हुए आपकी जबान अपका साथ नहीं देवारी है मुझे बताएए बाबुजी पत्ति के घं से ज्यादा घंगिन कोई बात नहीं हो सकती जिसे पत्ति सुनना सके मेरी बात तो सुनो बहुत मैं आपकी बात समझ रही हूं बाबुजी लगर यह नहीं समझ भाई कि क्रिश्न प्रसाद में पति को छोड़ना नहीं चाहते आप उसे चुड़ाना नहीं चाहता कोई बहात अपने बेटी की आशी रही न प्रश्न प्रसाद ने आपके पेटे के रिहाई के लिए बहुत की समानत मंगी है है ना नहीं तुम जोकर के बार अदम नहीं रखोगी मेरा पती जेल में है बाबुजी मैं मर्याता के तारे में खड़ी होकर अपनी फंदी पैसा चाहूं जो धेक ने सकती ने एक सकती में ने एक सकती में पहूँ पहूँ मैं आ गई हूं के पिसाब मगर यह मत सोचना कि मैं तुम्हारी मर्जी से आई हूं मुझे यहां मेरी मजबूरी लाई है पती पत्नी के लिए भगवान होता है और मैं अपने पत्नी के लिए कोई भी कुर्बानी देने के लिए तेयार हूं बोलो उन्हें छोड़ने का क्या लोगे बोलो जवाब दो तुम्हारा इमान धरन तो बिजनस है ना बोलो क्या उतारो कंगन यह मंगल सुत्र ने कर दोड़ने झाफरे में जिए यह उन्हें तुम क्या समझती हूँ मुझे तुम्हारे जिसम की ज़रूरत है तुम्हारे शरीर की भूग है मुझे मैंने कभी तुम्हारे जिसम से नहीं तुम्हारी आत्मा से प्यार किया लेकिन तुमने तुमने मेरी कदर नहीं की मेरा इंतजार नहीं किया मुझे किसी गुजरे में वक्त के तरह भुलाकर किसी और का हाथ थाम लिया कि यार हम दोनों ने किया मगर तड़कना सिर्फ मेरे नसीद में आया कि मेरा तुम्हारा नाता तो उसी दिन तूट गया कि जिस दिन तुम्हारी शादी हूं कि मैं उस दिन तुम्हारे घर अपनी महबत का इजहार करने नहीं गया था अपने डर्द अपनी तड़क का हिसाब मांगने के लिए नहीं गया था बलके उस रात पार्टी में हूँ इस गल्ती की माफी मांगने के लिए गया था जो तुम्हारे जुदाई तुम्हारे सोग में चोट खाय मेरे दिल के हाथों हो गई लेकिन तुमने मेरे ज़स्बात को नहीं समझा मुझे कोई गिरा हुआ यह घटिया आदमी समझ कर धिकार दिया मैंने तुम्हेरे साथ जो भी किया वह बदला लेने के लिए किया बलके तुम्हें इस बात का एहसास दिलाने के लिए किया कि तुम जो सोच रहे हो ऐसा नहीं है कि मेरे मन में कोई खोट कोई पाप नहीं है कि महबत का दर्द बड़ा जान लेवा होता है पूजा जी कि मैंने तो तुम्हें मौफ किया मगर तुमारा कभी इंसान का जनम मिले तो महबत जड़ा सोच समझ कर कीजियेगा कर दो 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 किसी से, किसी से गिला नहीं नजीव में नहीं था जो हमको मिला नहीं शिकवा नहीं किसी से किसी से गिला नहीं नसीब में नहीं था जो हमको मिला नहीं नसीब में नहीं था जो हमको मिला नहीं इसका उपियोगा अपनी बेटी की शादी में कर लिजेगा तू मिल सका नहम को तसली तो मिल गई तू मिल सका नहम को तसली तो मिल गई आई पहार शाख पे कली भी खिल गई अरमा था हम को जिसका वो गुल खिला नहीं अरमा था हम को जिसका वो गुल खिला नहीं नसीब में नहीं था जब हमको मिला नहीं नसीब में नहीं था जब हमको मिला नहीं अरमा था जब हमको मिला नहीं तू मिला नहीं था जब हमको मिला नहीं यादो की जिल मिला थी परचाईयो के दिन कटते नहीं है तनहा तनहाईयो के दिन है चाहतों का दिलकश अब सिलसिला नहीं नसीब में नहीं था जब हमको मिला नहीं शुकवा नहीं किसी से किसी से गिला नहीं नसीब में नहीं था जो हमको मिला नहीं नसीब में नहीं था जो हमको मिला नहीं प्योर घी, प्योर फ्लावर्स, प्योर मैन दीपक बाबू, जेल की रियाई बहुत-बहुत मुबारक हो, मुझे मालूम था कि आप जादा दन जेल में रहने वाले नहीं हैं, क्योंकि जिसकी धरम-पत्नी इतनी खुब्सूरत हो, जवान हो, उसके लिए क्या जेल, क्या पुलिस, क्या कानून, क्या मतलब? मेरा मतलब है कि आपकी धरम-पत्नी पूजा-देवी ने अपना सब कुछ अरपन-सरपन करकर आखर आपको जेल से रहा करवाई लिया लिए हराम-जादे, अरे मेरी गर्दन क्यों पकड़ रहो, पकड़नी है तो केपित साब की पकड़ो, जिनके बेडरूम के अंदर आज तक आपकी धरम-पत्नी पूजा-देवी की तजवीर है, और वो हरोज उसकी पूजा करते हैं, आरती उतारते हैं, जाओ बालक जाओ, जाओ और हमराम कर दो कर दो तू मेरी बात को सरसुन ले गोर से दीवार उठा चाहे लगा पहरा तू फान इश्क का एक बार जो उठा मेरी जान फिर कभी न कहीं ठहरा चुरा लेंगे हम सब के सामने दिल तेरा चुरा लेंगे हम सब के सामने दिल तेरा चुरा लेंगे हम सब के सामने दिल तेरा तू मेरी बात को सरसुन ले गोर से दीवार उठा चाहे लगा पहरा तू फान इश्क का एक बार जो उठा मेरी जान फिर कभी न कहीं ठहरा चुरा लेंगे हम सब के सामने दिल तेरा चुरा लेंगे हम सब के सामने दिल तेरा आज को आज नहीं तेरी सच्चाई आखिर अपना रंग देही आज नहीं बाबुजी मैं अपनी सच्चाई के बूते रहा नहीं हुआ मेरी रहाई कराने के लिए आपकी बहुने किमत चुकाई है तेरी आखो में आसु मेरी रहाई के हैं या केपी से ना मिल पाने के दुख्ये दुख्ये ही होंगे क्योंकि तू क्रिश्च प्रसाद से प्यार करती है ने वीपक ऐसा कुछ भी नहीं है यह सब जूट है पहले मैं भी इस बात को जूट समझता था लेकिन जब उसके कमरे में मैंने तेरी तस्वीर देखी तो मैं समझ गया कि कि आखिर इतनी आसानी से मैं कैसे जेल से छुटा कि भरी पार्टी में उसका तेरा मू चुमना मेरी गैर हादरी में माफी मांगने के बहाने तुम से मिलने आना मेरे विरोध करने पर मुझे जेल भीजवाना ये तुझ से क्रिश्च प्रसाद का प्यार्णी तो और क्या है ह क्या है तो अच्यार्ट मेरे जेल जाने के बाद तु उससे रोज मलती जुलती रही और जब उसका दिल भर गया तो मुझे रहा करतें लाएं नाजरों में देवताबल अगया प्स試न क्या अगर ऐसा कुछ नहीं है तो फैर मेरे च्यार्च पाक्यु से मान क्या ऐसी कौन सी वज़ा थी कि तुम से मिलकर उसने मुझ पर लगाए हुए लाखों रुपए का गबन का अलजाम वापस ले लिया कि इसलिए क्योंकि तुम्हें दूसरे से प्यार करते हो क्रिश्णा प्रसाद मेरा कुछ भी बिगाड़ नहीं सकता था लेकिन तुमने तो कुछ बाकी नहीं रखा कि अगर तुम अपने पति से ज्यादा प्रेमी को ज्यादा आजीज मंती हो next तो मैं तुम्हें अजात करता हूं ज़ा। जो कृष्णा प्रसाद से शादी कर लो। तुम चाहते हैं कि तुम क्या कह रहाँ। अच्छी तरह जानता हूँ। तुम कुछ नहीं जानते को जिस बात को तुमने रोटा कर गह दिया, अब बात में काहाँ में भी नहीं सो सकती तीपक मैं तुम्हारी पंद्री हूँ मिला विश्वास करो तुम जैसा सोच लियो ऐसा कुछ भी नहीं है मिला विश्वास करो अब तुम मुझे समझाने की कोशिश मत कर दीपक बजाज किसी दूसरे का करमायवा कंबल नहीं ओड़ता और तो वो है जो अपने पती के विश्वास को जिन्दा रखने के लिए मर जाए पती की गेरहाजरी में किसी प्रेमी का कॉल पूरा करने वाली और पत्नी नहीं कुल्टा होती है और कोई मर्थ किसी कुल्टा के मांग में अपने नाम का संदूर परतास नहीं कर सकता तुम पच्टा होगे इससे पहले कि मैं अपने आप इसे बाहर हो जाओं दूर हो जाओं मेरी नजरों से गेराओं कि दीपाख और उस वक तक सीता सावित्री होती है जब तक उसका पती राम और सत्यवान होता है जिस दिन ये मर्यादा तूटती है ना और एक ऐसा उल्जावा सवाल बन जाती है जिससे कोई मर्थ सुलजा नहीं सकता कि गुजरी वी जिनदगी की बारें पुछने का हक तो नहीं है लेकिन इतना मैं जरू जाना चाहता हूं कि वह क्या वजिद्धि जो तुमने कि धिर्फ को भुला दिया कि मैंने इसलिए पुला दिया क्योंकि मेरे शादी दिपक से हो गई दी आ लेकिन तुम्ने दिपक से शादी की क्यों ह॔ प्यार तो मेरे विएवान उस प्यार के वजह से कई मेरी जिन्दिया खराब हो रही थी मान समान समाज सब की कसरवार हो गई थी मैं कृष्णा के इंतजार में मैं इतना जली कि अगर पथर भी मेरी जैका होता वो भी राख बन जाता लेकि मैं राख नहीं हुई क्योंकि मुझे उम्मीद थी कि वह एक दिन आएगा पांच साल हो गए ना वो आया ना उसकी कोई ख़बर फिर मेरे माबाप मेरे शादी को लेके परेशान हो गया एक दिन प्रिश्णा का खता आ गया जिसमें लिखा था मुझे बुला दो तब मेरे इंतजार करने का बहाना भी खतम हो गया फिर लड़की तो होती ही है त्याक का जहर पीनी के लिए मुझे खुशी खुशी अपने माबाप के फैसले का जहर पीना पड़ा तो क्या तुम्हें क्रिश्णा का दूसरा खत नहीं मिला कौन सा दूसरा खत क्रिश्णा ने मुझे कितने खत लिखे यह मैं नहीं जानती लेकिन पांच साल में मुझे सिर्फ एक ही खत मिला वह भी मेरे डाड़ी ने मुझे दिया था अज़र नमस्ते मेरे नाम चबन मास्टर है मैं रफूगर हूँ है यहां क्या करने आयो अज़र जिनके सूरत अच्छी नहीं होती मैं उनको आइना नहीं दिखाया करता है मगर आज मैं खुद आपके सामने आइना बनके खड़ा हूँ कि मेरी मजबूरी है तरकार ने लकणियां काटने और जलाने पर तो पावंदी लगा दी मगर बहुएं आज भी जलाई जाते और उसके जमेदार हो त्याप जिससे दौलत मन बाप जो अपनी बेटी से ज्यादा अपने अभीमान की सोचते हैं यह क्या पक्वास कर रहे हो खर बहुत मलकर कि इस्ञाओ और आपकी बेटी के टूटे विरिष्टों की बात कर रहा हूं घृष्ण ने आपको दो फ़क्रिके तेना एक अपनी बरबादी का दूसरी अपनी कामयावी का है बरबादी का अपनी बेटी को दिखा कर उसे शादी के मजबूर तो कर दिया कि ने दोनों की जिन्दगी को परबाद करके रख दी देल साहब आज से सिर्फ गरीबों के साथ नहीं हुआ करते कभी-कभी गाड़ी की नीचे अमीरों के बच्चे भी आ जाया करते हैं क्या हुआ मेरी बेटी को कुछ नहीं हुआ सिर्फ उसके शौर ने उसको घर से निकाल दिया है जर्मा आपने किया और गुनेगार वो सावित हो गई आपकी बच्चे से ये ना थी मुझे आपकी विचारो आपकी ख्यारों क्यों नहीं हुआ वे चुरा मिरो जो बन जो काखा वे मिले वे तू तो क्यों नहीं हुआ वे चुरा मिरो क्या बातर आपकी विपनान हमोश तुम क्या मुझे या जलील करने आयो वदा का शुकर मनाव कि आज बकरी इतनी है वन्हें कुर्बानी का चजबा लेकर आता लेकिन मजबूरी तो यह कि हमारे हां हराम जानवानों की खुर्बारी मंजूर भी तो नहीं है लानत है धरमदास मेरी बेटी कहा है कहा है मुझे पूछते हो तो महान अगर टेलेफोन निगम की डिरेक्ट्री उठाओ और के के पन्ने खोलो KP Group of Industries के 40-50 नंबर होंगे और कहीं न कहीं अपने आशिक कृष्ण प्रसाद के साथ एंगेजड होगी तुम्हारी बेटी अतमाश कहा है मेरी बेटी पूजा कहां शिपा रखा है तुमने उसे किष्णा आग और तेल का खेल बड़ा घटिया होता है मेरी बेटी की ग्रस्ती बरबाद मत कर कहीं दिल का मरेज तो नहीं है कि इसलिए पूछ रहा हूं कि अब जब मैं चिलाओंगा तो कहीं तेरा दम ना निकल जाए कि चला मत यह सवाल मुझे तुससे पूछना चाहिए था कि मेरी पूजा कहा है मगर मैंने तुमसे पूछा कि तुमने उसकी शादी किसी और से क्यों कर दी चाय की खेती करने वाले अमिर्जादे जितनी तुम्हारी साल भर की कमाई यह उतने रुप्यों के सर्फ और साबुन से मेरी हमेली के फर्ष होए जाते हैं नजर उठाके देख इसकी उचाई की तरफ जब तक तक तरी नजर इसके घुमात तक पहुचेगी तेरे कांदे से तिरा सर नीचे ग अगर मेरी बेटी के भागने का सबब तू है तो तेरे लिए बहुत बुरी बात है अवा ले दे कि तख लिया कि अग कि अग्या हो गया कि मैंने तो तुम्हारी परवरिश फुलों में की थी तुम तुम कांटों में कैसे आगी बीटी कि जिन्देगी के फैसले नसीब करता है डैडी कि माबाप नहीं कि आपनी फुलों में मेरी परवरिश की थी वो मेरा नसीब था आज मैं काटों पर आ गई हूं यह भी मेरा नसीब है चल बीटी चल मेरे साथ घर चल बेटी का घर माइका नहीं ससुराल होता है और ससुराल के दर्वाजे मेरे लिए बंद हो चुके हैं बेटी बंद होके तो क्या हुआ । तेरा बात तो जिंदा है ने शाधी के बाद आपके घर में जो बेटी चाहती है ठेरी वो बड़ी बद नसीब होती है विंदी आखिर मेरा यह सब ते रा ही तो है आप के सब कुछ से मेरी जिन्देगी नहीं कटेगी ल्याड़ी व्कॉटिल जिन्देगी तब कट्थी है छिवधास में अपना कुछ ऊँब हमेरा अपना कुछ भी ने रहा जो मैंने चाहा वो मुझे मिला नहीं और जो आपने दिया वो रहा नहीं बेटी मेरी डूली पिदा करने के बाद आपका फर्स पुरा हो चुका अब आपको मेरे दुख सुख से कोई वास्ता ने रहा और फिर मैं आज के जमानी की बड़ी लिखी लड़की हूँ बाप के लिए छोटी हो सकती हूँ दुनिया के लिए नहीं दीपक मेरा पती है उसके फैसले का सम्मान जखने के लिए मैंने घर चोड़ दिया उसका गुसा थंड़ा होने के बाद मैं उसे फिर समझाओंगी वो फिर भी नमाना तो उसको तलाग मैं खुद दुखें मांगोंगी नहीं कि मुझे अपनी हाल पर छोड़ दीजिए लेकिन बेटी ये सब कुछ तुम मेरे साथ रहकर भी तो कर सकती हूँ दियाल साथ बच्चे जब तक माबाब की गोस्ते उतरते नहीं तो चलना सीखते नहीं इन्हें चलना चल के गिरना गिर के समलना समल के फिर चलना इसका मौकद दीजिए ये आपके ओलादे आपके सारे हक हैं इस पर लेकिन इसकी तरदीर का फैसला आप करें ये हक नहीं है इसलिए वहतर है कि आप यहांसे चले जाईए आओ रफू मास्टर आओ कहो कही तुम्हारी भी कोई चीज़ खो गई है क्या मेरी जो चीज़ खो गई उसे पाने की मुझे तमना भी नहीं है क्योंकि जिसकी नजरों से मैं गिर चुका हूं तो मैंने भी अपने नजरों से गिरा दिया है बहुत बढ़ी है तो कहो यहां आने की तकलीफ कैसे की पूजा की जिन्दगी में तुम्हारी दोबारा दखलनाजी ने उसकी जिन्दगी बरबात कर दिये उसके पती ने उसको घर से निकाल दिया है वो ना माईके के रही और तुम मैं क्या करूं अपने साथ भी उसने कुड़ा इसी निभाई नहीं है ज कि बढ़त ले ये उसका लेघ्ज़घ दिये और उसने जो कुछ भी किया वो इसकी मर्जी नहीं थी मजबूरी थी पूजा का तुमसे अलका ऑना ये पूजा के बाप की कूट्मीती थी उसने तुम्हारी कामईाबी का खट पूजा को नहीं similar बलके भाड़ कर जला दिया, और तुमारी नाकामी की उस खत का वाता देकर उसे शादी पे मजबूर किया, जिसमें तुमने पुजा को लिखा था कि पुजा मुझे भूल जो किस पे करे यकीं, किस से करे गिला, मेरे नसीब ने मेरा ये हाल कर दिया ये पी मैं तुम्हारे आगे हाथ जोडता हूं पुजा की जिन्दगी बर्वाद होने से बचा लो पुजा बेटी पुजा बेटी जिस आदमी ने मेरी जग हसाई कराई कुसी आदमी को मुझ पर हसने के लिए बुला कर लाए हो मास्टर ना पुजा बेटी ना तुम पर हसने वालों को अल्ला करें कियामत तक में उसकर आठ नसीब नहीं हो बेटी मैं मानता हूं कि आंधिया घरुन्दों की तिनकों को बिखेर दिया करती है जो हमाएं तिनकों को इखटा करती है को आंधी नहीं कहते हैं मैंने आपसे जहारी की भीक नहीं मांगी थी मास्टर मुझे अब किसी की आगे अपना दुख्रा नहीं रोना है किसी की पत्मी बनने के बाद तुम मेरे कांधे पे सर रख के रो यह मुझे भी अच्छा नहीं लगए अपूजा मैं आपर तुम्हारे आसू पोशने के लिए नहीं अपनी गलतियों का प्राइसचीत करने के लिए आया हूँ दरसल मैं अपने दिल के किसी कोणे में महसूस करता हूँ कि मेरा तुम्हे अपने घर बुलाना ठीक नहीं हुआ जबकि मेरा तुम्हें बुलाना गलत नहीं था हमारी ग्रहसी को गलत फैमी की आग लग चुके क्रिश्ण प्रसाद और यह आग बड़ी बेरहम होती है लगाने वाले को भी जला देती है और बुजाने वाले को भी मेरा दामन बचाने के लिए अपने हाथ में चला चले जाए अब जलने के लिए बचा ही क्या है पूजा गम स्थे खाली नहीं जिसम का को ना कोई हम रहें ना रहें हम पे मत रोना कोई पूजा हमारे साथा पूजा कि अब जो दुपक मेरे शक्क और यकीन को और मजबूत करने आये हो अब मुझे कोई गलत फैमी नहीं रही तेरे हाथों में इसका हाथ एक जिन्दा सबूत है कि दिपक मेरे बाबुजी समझते थे कि घर में लक्षमी आएगी तो सब कुछ अपने आप आ जाएगा वगर सब सुल्टा हो गया घर की मान मर्यादा सब को चुल्ट किया तुहारा कुछ भी नहीं किया रिपक दम तोड़ती हुए चिंगारी को हवा मत दो जो कुछ बचा है वो भी खाक हो जाएगा जिस मर्द की बेवी भाग कर किसी और का हाथ थाम ले उसके पास आग से बचाने के लि कि तेरी लाग कोशिश करने के बावजूद जा तुह उससे खुल कर नहीं मिल सका तो तुने मुझ पर जूटा इल्जाम लगा कर मुझे जेल बिजवा दिया अगर इतनी बाते सच हैं तो तेरी महबत के फसाने गलत कैसे हुए एक की मेरो के वो माने देवानियों मत कर कोद किया तुह मन मानियों मेरो एक के मेरो के वो माने देवानियों मत कर कोद किया तुह मन मानियों मेरो हाँ गलत नहीं है ये सच है के पूजा मेरे जिन्दगी की पहली और आखरी ख्वाइश चीए मगर मेंसे पाना सका मेरे हालात गर्दिश पे थे तुखुश नसीब था इसे अंचाहिप पा गया मैं कम नसीब था चाहकर भी पाना सका हजारों हाथ आस्मान की तरफ उठते हैं मगर दुआएं सबकी कबूल नहीं होती तुम्हारे नसीब में इसे शादी लिखी थी और मेरे नसीब में इसका अधूरा प्यार तेरा अधूरा प्यार मेरी शाधी पर भा रही है यह अब भी तन मंच से तेरी है यह मेरे घर में थी तू इसके दिल में था तक गया है तू इसकी तस्वीर को पूचते-पूचते जा इसकी पूजा कर इसे मर्द मिल गया तो मुझे बीवी मिल जाएगी कि मेरे घर में कुल्टाओं के लिए कोई जगा नहीं है तो मुझे हर यूग में चाहेगा कि सीटा के वजूद पर किसी रावन की परचाई ना पड़े किस परचाई की बात करें तुम जब सीटा राम की हो जाती है तब उसके आगे लक्षमर नेका खीची जाती है कि जब मैं कृष्णा की थी तो तुम्हारी नहीं थी जब से तुम्हारी हो गए आठर को भुला दिया मैंने तुने के हर लड़की प्यार करती है ए लग अगर दुने के हर लड़की शादी करती है मैं ने भी कि अगर तुम दोनों अपनी जीका सही हो तो मैं भी गलत नहीं हूँ मुझे पी अपनी जिने का पुरहक है मगर तुम दोनों के कारण मेरी जिन्दीडी में नर्ग बन तो खुद है मेरे साथ बंधे रिष्टे की डोड़ तूट गई है अब तु मेरे पीछे भी चलेगी तब भी तुझे पलट कर नहीं देखूंगा दिपक्त ये रिष्टे इतने आसानी से तोड़ने के लिए नहीं जोड़े जाते हैं मेरी तर देखूंगा मैं कृष्ण प्रसाद कहने को तुम्हारा मालिक भगवान के घर में खड़ा होने के बावजूद तुम्हारे सामने घुटने देखता हूं जो मैं तुमसे मांगने जा रहा हूं वो मैं भगवान से भी मांग सकता था मगर मुझे मालूम है कि ये मुझे नहीं देगा क्योंकि इसने आज तक मुझे कुछ नहीं दिया सिर्फ चीनता आ रहा है देखो दिपाक मैं पागल हो सकता हूं क्योंकि मैंने प्यार किया मगर तुमने तो शादी की है तुम्हें पूजा से ये बेरुखी शोभा नहीं देती मेरे गुणाहों की इतनी बड़ी सजा पूजा को मत दो मेरे प्रायचीत की ना सहीं पूजा के सन्वान की तो लाज र और मेरे को तो रोख ले राते तू घुजारे और पती का नाम मैं आधू तूना। विश्णा और तुम उससे कहता है कि मैं इसके दिल में रहता हूं कहां है वो इसका दिल जिसमें में रहता हूं है अरे यह पक्की हिंदूस आके है है हाँ मैं इसके लिए कुछता कर सकता हो np कुछम मिलती है कुछम nay इससे देखता यह यह एकाख से देखते हैं है मैसे ज्यादा भागल अगर यह मुझे से प्यार करती तो चुप-चुप की थोड़ी मिलती एक रात में तुझे और तेरे घरवालों को लात मारकर केपी गुप-फ इंड्रस्टीस की मालकिन बंजाती क्या कर लेता तू मगर यह सा नहीं करेगी मालों क्यों यह इंडिया है यहाँ पर और दिवार से तो गिर सकती है मगर अपने मैयार से नहीं यहाँ पर प्यार महबद तो एक बार लोग खुल के कर लेते हैं मगर शादी प्याप बड़ा सोच समझ के किया जाता है जात पात ऊच नीच पीडी सीडी खांदान पांदान संसकार कार बैंग बैलन्स हंट बंट शंट बाबाजी का घंट सब द क्योंकि मैं नौकर था कि कहा कि मैं अपनी बराबरी वाले से शादी करवाओंगा क्या मेरे नौकर से शादी करती पुट्टे ने आज पैसे और शौरत के मामले में मैं इसके बाप का भी बाप हूँ क्या कर लिया मेरे यह सुर्खी जो इसके मांग में सिंदूर बनाकर सजाना चाहता था आज भी मेरे माते अको थे नहीं देख सकता हूं तू विश्वास कर विश्वास हैं डुनों पर दुनिया कायम है मिश्वास यूवे इस चीज न किफ दुनिया में जो पथर के मुर्धी को भगवान मना दिता अब तुव विश्वास करता हैं कि नहीं siamo कि कुछना टूकर नहीं करता हैं नहीं In यह तुर्न में क्या क्या हैं हुआ है और दुनिया सक्चाए का सबूर मांगती और सच्चा ही साबित करने के लिए और कोई रास्ता नहीं था मैंने पूजा को घर बुलाया था कि वह मेरी हवस नहीं थी मेरा अहंकार था कि तुम मुझे बुरा कह सकते हो मगर किरा हुआ नहीं कि कृष्णा नाम है मेरा काला मगर तुम तो दिपक हो अपनी रोश्णी में पूजा की पवित्रता को देख सकते हो कि अपनी हद से ना गुजरे कोई इश्क में जिसे जो मिलता है नसीब से मिलता है कृष्णा सोवल मंदीर स्टोडियो सिंगर सुपरिस्टार DJ किंग सिंगर वाइप पिल्टीप नाज जिनके मुपाइल नंबर अठ्यानमे संट्यास पच्पन वावण जिरसार म्यूजिक वय अपना एजराम लाखा डायरक्टार नदीप मंदावन और हमन तोड़ा भी एक जोरी तोए मौने के रूरे को ठावे मेरी अज्याने ने जड़तीयो जावे जोरी तोए मेरी जड़तीयो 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 जावे